हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं uttpam की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आप इसे कभी भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये इंस्टेंट बनने वाली है। हम इसे रवा से बनाएँगे। आपका जब भी मन करे कुछ अच्छा खाने का, कुछ हेल्दी खाने का, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। उत्तपम बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक बाउल और उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक कप सूजी। सूजी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और मैं यहाँ पे थोड़ी सी जो मोटी वाली सूजी आती है वो ली हूँ। आपके पास जो हो आप उससे बना सकते हैं। और उसके बाद हमें लेना है दही। तो जितना आप सूजी लिए हैं उससे आधा दही डालें। दही आप कोई भी ले सकते हैं, खट्टी या मीठी, दोनों में से कोई भी दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी। और अब हमें इसे अच्छे से घोल लेना है। तो आप इसे घोलने के लिए चम्मच या विस्कर किसी से भी घोल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हाथ से भी इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, लेकिन पानी हमें एक ही साथ नहीं डालना है, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएँगे। ये देखिए अभी हमारा बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसमें और पानी डालूँगी। और इसी तरह से हमें थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी मिक्स करते जाना है। एक ही साथ पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा बैटर ज़्यादा पतला हो जाएगा। और ये देखिए हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसे बस एक मिनट के लिए और हम मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसे रेस्ट करने के लिए पंद्रह से बीस मिनट रख देंगे। आप चाहें तो दस मिनट भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टाइम हो तो कम से कम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख दें। उसके बाद आप जब उत्तपम बनाएँगे तो वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो मैं इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने रख रही हूँ और जब तक ये रेस्ट पे है तब तक हम बना लेंगे यहाँ पे चटनी। तो चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले ली हूँ एक जार और उसमें हम डाल देंगे धनिया की पत्ती। तो चटनी आप अपने मनपसंद वाली बना सकते हैं। आप धनिया की चटनी बना सकते हैं या फिर मूंगफली की या फिर नारियल की चटनी भी बना सकते हैं। और धनिया पत्ती डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियाँ और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सेव भुजिया, जिससे बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है चटनी में। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। और अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी और इसे बंद करके अब हम इसे पीस लेंगे। और ये देखिए चटनी हमारी अच्छे से पीस गई है। तो चलिए अब हम इसे साइड में रख देते हैं। और उसके बाद अब हम अपना बैटर चेक कर लेंगे। और ये देखिए इसे रखे करीब बीस मिनट हो गए हैं और सूजी अच्छे से फूल गई है। और ये देखिए पानी को अच्छे से सूख भी ली है। बटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, हम जैसा कि इसे पहले छोड़े थे उसे थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा फिर से पानी डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे।
और इसी तरह से हम इसे करीब एक मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे सूजी को, ताकि सूजी हमारे अच्छे से फूल जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हमारे उत्तपम बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट फ्लफ़ी बनेंगे। अगर आप ऐसे ही सूजी से बना लेंगे, उसे अच्छे से सोक नहीं करेंगे तो फिर उत्तपम थोड़े से कड़े बनते हैं अगर आप ऐसे ही बना लेते हैं तो। इसलिए छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें। ये देखिए बैटर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक। आप चाहें तो इसे चॉप करके भी डाल सकते हैं या फिर जब हम इसके ऊपर से जब सारी सब्जियाँ डालेंगे आप उस टाइम पे भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं पहले ही डाल दी हूँ ताकि पूरे बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ करी पत्ते। आप चाहें तो करी पत्ते को बारीक बारीक काट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से डाल दी हूँ। और इसके बाद हम इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। बैटर हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसे साइड में रख देते हैं और अब हम सब्जियाँ देख लेते हैं कि हमें इसमें कौन-कौन सी सब्जियाँ डालनी हैं। मैं यहाँ पे ली हूँ शिमला मिर्च, जिसे मैं बारीक बारीक कट कर ली हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे ली हूँ प्याज, उसे भी मैं बारीक काट ली हूँ, और एक हरी मिर्च। और यहाँ पे ली हूँ मैं बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। और उसके बाद मैं यहाँ पे ली हूँ टमाटर, उसे भी मैं बारीक काट ली हूँ। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पे रखना है एक तवा। और जैसे ही तवा गर्म हो जाए उसके बाद हम तवे पे लगा देंगे थोड़ा सा तेल। हमें बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें। और उसके बाद हम इस पे डालेंगे बैटर। तो साइज़ आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं। और बैटर डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा फैला देंगे, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है हमें इसे डोसा की तरह। और इसे फैलाने के बाद अब हम इसमें बारी बारी करके सारी सब्जियां डालेंगे। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले डाल रही हूँ प्याज। और उसके बाद हम इस पर डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो मिर्च आप इस तरह से ऊपर से भी डाल सकते हैं या फिर बैटर में डाल दें, आपको जैसे ठीक लगे आप उस तरह से बना लें। और उसके बाद हम इस पर डालेंगे बारीक कटे हुए शिमला मिर्च। और इसे अच्छे से डालने के बाद इसके ऊपर से अब हम डाल देंगे टमाटर। आप चाहें तो इस पर गाजर भी डाल सकते हैं या फिर आप इसी तरह से बना लें। और सब्जियां आप इसमें अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और उसके बाद हम इस पर डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, जिससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है हमारे उत्तपम में। और उसके बाद मैं यहाँ पे लास्ट में डाल रही हूँ ऊपर से काला नमक, ताकि ऊपर से जो हम इसमें सारी सब्जियाँ डाले हैं वो बिल्कुल फीका फीका ना लगे, इसलिए मैं ऊपर से थोड़ा थोड़ा सा काला नमक डाल दी हूँ। और सारी चीज़ें डालने के बाद मैं यहाँ पे स्पैचुला की सहायता से इसे हल्का सा प्रेस कर दे रही हूँ, ताकि जब हम इसे पलटे तो सारी सब्जियाँ बिखरे ना, अच्छे से चिपके रहें, इसलिए हमें हल्का सा प्रेस कर देना है। और इसे हम ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेंगे ताकि नीचे वाला साइड अच्छे से सिक जाए। और ये देखिए अब ढक्कन हटाने के बाद हम इसके ऊपर से हल्का हल्का सा तेल डाल देंगे। बहुत थोड़ा सा हमें यहाँ पे तेल का इस्तेमाल करना है। तो बस इस तरह से आप ब्रश को भिगा लें और थोड़ा सा तेल लगा दें साइड साइड से ऊपर से। और बस अब हम इसे पलट लेंगे।
और इसे पलटने के बाद अब हम इसे दूसरे साइड से भी थोड़ा सा सेकेंगे। जिस साइड से सब्ज़ी है उधर से हमें बहुत ज़्यादा नहीं सेकना है, नहीं तो सब्जियों का कलर चेंज हो जाएगा, इसलिए बहुत थोड़ा सा ही हम सेकेंगे और इसे ढक के सेकिए ताकि सब्जियाँ जले ना। और ये देखिए मैं फिर से पलट दी हूँ और इसी तरह से हमें पलट पलट के दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। और ये देखिए हमारा एक उत्तपम अच्छे से सिक गया है। मैं आप लोग को दोनों साइड से दिखा रही हूँ कितना अच्छा सा कलर आया है। और जिस तरफ से हम सब्ज़ी डाले हैं उधर का भी कलर देख लीजिए, बिल्कुल भी सब्जियाँ जली नहीं हैं। आप लोग को काले से नहीं दिख रहे होंगे तो हम उसे निकाल लेंगे और फिर से हम दूसरा उत्तपम डाल देंगे। तो फिर से हमें थोड़ा सा तेल लगा देना है तवे पे और उसके बाद फिर से हम बैटर डालेंगे और इसे हल्का सा फैला देंगे और इसके ऊपर से हम सारी सब्जियाँ डाल देंगे। और बस इसे इसे भी हम पलट पलट के दोनों साइड से सेक लेंगे और बस हमारा टेस्टी और हेल्दी उत्तपम बन के तैयार हो गया है। तो आप इसे कभी भी नाश्ते में बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में, सबको बहुत पसंद आएगी। अगर आपके बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो आप इस तरह से उन्हें बना के दें, या फिर आप चाहें तो ग्रेट करके इसमें मिक्स करके और इस तरह से चीला बना के दें उन्हें, ताकि सारी सब्जियाँ खाएँ बच्चे। आप चाहें तो बच्चों के लंच के लिए भी इसे बना सकते हैं, सुबह बनाना आसान भी होता है। आप इसे फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए दूसरा उत्तपम भी हमारा बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब अब गर्मा गर्म उत्तपम को चटनी के साथ सर्व करते हैं और इन्जॉय करिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग को उत्तपम की रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए सबसे पहले मैं आप लोग को टेस्ट करवाती हूँ कैसा बना है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है उत्तपम। फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।